ऐसा रिकवरी सूट जिसमें आप 10 दिन में अपना पैसा रिकवर कर सकते हो। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं summary suit under order 37 of CPC और इसमें हम समझेंगे कि ये सूट होता क्या है और इसका प्रोसीजर किस तरह से चलता है, किस तरह से पूरा केस चलेगा, किस तरह से समनिंग होएगी और स्टेप बाय स्टेप जो भी प्रोसीजर कोर्ट में चलेगा उसे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So hello guys and welcome back to Go Legal and this is Sushant. तो सबसे पहले बात करते हैं कि किन केसेस में अंडर Order 37 suit फाइल किया जाता है। जब किसी पर्सन को अपना मनी रिकवर करना होता है किसी और पर्सन से, फॉर एग्जांपल किसी ने किसी पर्सन को लोन दिया और एग्रीमेंट साइन किया कि इतना अमाउंट मैंने लोन दिया है और इस टाइम तक वो अमाउंट वापस दे देगा और इतने इंटरेस्ट पर देगा, और साथ ही साथ एक सिक्योरिटी चेक भी दे दिया जाता है। और जब वो पर्सन जिसने लोन लिया था वो पैसे वापस नहीं करता तो उस केस में हम ये वाला सूट फाइल करते हैं। और ये उन्हीं केसेस में ये सूट फाइल करना चाहिए जहां पर प्लेंटिफ को पता होता है कि डिफेंडेंट मतलब जिसने पैसे लिए थे उसके पास किसी तरह का कोई defense नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि उसके पास defense है, वो अपनी ट्रांजैक्शन प्रूव कर सकता है कि उसने आपको पैसे दे दिए, उस केस में ये सूट फाइल नहीं करना चाहिए। सिर्फ उन केसेस में फाइल होता है जहां पर प्लेंटिफ को पता होता है कि डिफेंडेंट के बाद मतलब जिसने पैसे लिए थे उसके पास किसी तरह का सॉलिड defense नहीं है। तो ये तो हो गया कि सूट है क्या। और अब बात आती है कि इसका प्रोसीजर किस तरह से चलता है। सबसे पहले जो प्लेंटिफ है जिसने पैसे दिए थे वो सूट फाइल करता है अगेंस्ट डिफेंडेंट जिससे पैसे लेने हैं, और उसके बाद और केसेस की तरह ही सम्मन टू डिफेंडेंट इशू होता है, सर्व किया जाता है। बट इस केस में जो सम्मन होते हैं उनका फॉर्म अलग होता है। ये और जो केसेस होते हैं और जो सिविल केसेस होते हैं उनके सम्मन से ये सम्मन टोटली डिफरेंट होता है। तो इस केस में जो हम सम्मन सर्व करेंगे डिफेंडेंट को वो होगा फॉर्म 4 ऑफ अपेंडिक्स बी, जो CPC के शेड्यूल में दिया गया है। अभी आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। इस तरह का सम्मन हम इस केस में इशू करते हैं। summary suit में इस फॉर्म को फॉलो करना कंपलसरी है। अब हमने डिफेंडेंट को जो सम्मन है वो इशू करवा दी है और डिफेंडेंट को सम्मन सर्व हो जाता है। अब डिफेंडेंट को सम्मन सर्व हो जाने के बाद उसके पास 10 दिन का टाइम है, जैसे कि सम्मन में भी लिखा हुआ था, विद इन 10 डेज उसको कोर्ट में अपीयर होना है। अब उन 10 डेज के बीच में दो केसेस होते हैं। पहला, डिफेंडेंट कोर्ट में अपीयर नहीं होता, fails to appear in the court, तो उस केस में क्या होगा, तो आपके जो क्लेम है, आपका जो सूट है उसे एक्नॉलेज कर लिया जाएगा, मान लिया जाएगा, उसको प्रिज्यूम कर लिया जाएगा कि वो एक्नॉलेज है। जो डिफेंडेंट है वो डिफेंड नहीं कर रहा अपने केस को और आपके फेवर में मतलब प्लेंटिफ के फेवर में जजमेंट पास कर दिया जाएगा।
दूसरा केस, अगर defendant within ten days court में अपीयर हो जाता है तो उसके बाद क्या होगा? अगर defendant within ten days court में अपीयर हो जाता है तो सबसे पहले कोर्ट में अपीयर होने पर उसको नोटिस ऑफ अपीयरेंस देना होगा प्लेंटिफ को, को या उसके काउंसिल को और कोर्ट को, और कोर्ट में अपना एक एड्रेस सबमिट करना होगा कि वो कहां पर रहता है, जिससे फ्यूचर में कोर्ट उसको नोटिस कर सके और सम्मन सर्व कर सके। वो अपना एड्रेस देगा। एड्रेस देने के बाद, अपीयर्ड हो जाने के बाद डिफेंडेंट को सम्मन फॉर जजमेंट सर्व किया जाएगा। अब जो ये सम्मन फॉर जजमेंट है, इसका भी एक प्रोफार्मा है जो कि फॉर्म फोर ए अपेंडिक्स बी में दिया हुआ है। इसको फॉलो करते हुए सम्मन फॉर जजमेंट सर्व किया जाएगा डिफेंडेंट को। उसके बाद फिर से डिफेंडेंट के पास 10 दिन का टाइम है कि वो कोर्ट में अपीयर होए और लीव टू डिफेंड मांगे कोर्ट से। अब वो कोर्ट में जो ये लीव टू डिफेंड है ये by the way of affidavit file करेगा। अगर उसके पास कोई पक्का defense है तो कोर्ट उसको अलाउ कर देगी। अगर कोर्ट को लगता है कि जो ये defense डिफेंडेंट जो defense ले रहा है ये सिर्फ टाइम खराब करने के लिए ले रहा है या उसके जो defense है defense में बिल्कुल दम नहीं है, तो कोर्ट उसको रिफ्यूज कर देगी। और जब कोर्ट उसे रिफ्यूज कर देगी तो उसके बाद जजमेंट पास हो जाएगा in the favour of plaintiff. अब लीव ऑफ defense अलाउ हो गया, पार्टली अलाउ हो गया। अब पार्टली किस तरह से अलाउ हुआ? जो टोटल डिस्प्यूट था वो 10 लाख रुपए का था और 10 लाख रुपए में से 7 लाख रुपए जो डिफेंडेंट है वो प्लेंटिफ को दे चुका है और वो एडमिट करता है कि उसको अब सिर्फ 3 लाख रुपए देने हैं। तो उस केस में कोर्ट वो जो 3 लाख रुपए है वो कोर्ट में सबमिट करवा लेगी। और अगर विद इन द टाइम वो सिक्योरिटी डिफेंडेंट कोर्ट में सबमिट नहीं करता तो उस केस में भी जो जजमेंट है in the favour of plaintiff pass कर दिया जाएगा। अगर वो जो सिक्योरिटी है वो within the time defendant court में सबमिट कर देता है तो उस केस में उसको लीव टू डिफेंड अलाउ कर दिया जाएगा और वो अपने केस को डिफेंड कर सकता है। तो ये होता है प्रोसीजर अंडर Order 37। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले केस फाइल होगा। केस फाइल हो जाने के बाद सम्मन इश्यू होंगे डिफेंडेंट को। अब इसके बाद डिफेंडेंट अगर नहीं आता तो प्लेंटिफ के फेवर में जजमेंट पास हो जाएगा, और अगर अपीयर हो जाता है तो उसको नोटिस ऑफ अपीयरेंस देना पड़ेगा, अपना एड्रेस देना पड़ेगा, और एड्रेस देने के बाद कोर्ट उसे सम्मन फॉर जजमेंट सर्व करेंगी और जजमेंट ऑफ सम्मन सर्व हो जाने के बाद विद इन 10 डेज उसे लीव टू डिफेंड फाइल करना है। अगर वो फाइल नहीं करता डी लीव टू डिफेंड तो जजमेंट पास हो जाएगा। अगर वो लीव टू डिफेंड फाइल करता है, कोर्ट उसे रिफ्यूज कर देती है, तो उस केस में भी जजमेंट पास हो जाएगा in the favour of plaintiff. अगर पार्टली अलाउ करती है तो उसमें एक सिक्योरिटी सबमिट करनी पड़ेगी। अगर वो सिक्योरिटी टाइम से सबमिट नहीं करता तो उस केस में भी जजमेंट पास हो जाएगा, और अगर वो security within the time submit कर देता है तो उस केस में भी उसका लीव टू डिफेंड अलाउ कर दिया जाएगा। तो ये है प्रोसेस प्रोसीजर। I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम हैंडल पर भी मैसेज कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है गो डॉट लीगल। और अगर आपने अभी तक गो लीगल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करने। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना।